We continue our study today on all that Jesus taught,
आज हम अपने अध्ययन को जारी रखेंगे और हमारा विषय है वो सब जो यीशु ने सिखाया।
basing our study on in obedience to Jesus' command in Matthew 28, verse 20,
और हमारा ये अध्ययन यीशु मसीह के उस आज्ञा पर आधारित है जो मत्ती 28 के 20 में पाई जाती है,
where he told us to go into every nation
जहाँ यीशु ने हमसे कहा कि हम इस संसार के हर देश में जाए, सब जातियों के बीच जाए
and teach people to actually do all that Jesus commanded.
और लोगों को हम वास्तविकता में ये सिखाएँ कि जो भी जिस किसी बात की यीशु ने आज्ञा दी है उसे करना हम सिखाएँ, उसे मानना हम सिखाएँ।
Not everybody in the world, but disciples. We got
और ये संसार के सारे लोगों के लिए नहीं बल्कि शिष्यों के लिए।
to preach the gospel, forgiveness of sins to the whole world.
सुसमाचार जो है, पापों की क्षमा का सुसमाचार, वो हमें पूरे संसार में सब लोगों के लिए प्रचार करना है।
But when it comes to all that Jesus taught, we have to teach that to the disciples.
पर जब बात आती है वो सब बातें जिनकी आज्ञा यीशु ने दी, वो हमें केवल शिष्यों को सिखाना है।
It's no use telling worldly unconverted people all that Jesus taught. He said,
कोई मतलब नहीं बनता इस संसार के अपरिवर्तित लोगों को वो सब सिखाना जिनकी आज्ञा यीशु ने दी।
first make them disciples, Matthew 28 19,
इसलिए यीशु ने कहा मत्ती 28:19 में, पहले उन्हें शिष्य बनाओ
and then teach them to do all that I have commanded. If you
और फिर उन्हें वो सब करना सिखाओ जिसकी आज्ञा मैंने तुम्हें दी है।
don't make a person a disciple,
अगर आप किसी व्यक्ति को एक शिष्य नहीं बना रहे तो
it's pointless trying to teach him all that Jesus commanded. It'll
फिर ये बेमतलब है कि आप उसे वो सब सिखा रहे हो जिसकी आज्ञा यीशु ने दी।
just head knowledge
उसके द्वारा केवल उसका ज्ञान बढ़ेगा, उसका दिमागी ज्ञान या किताबी ज्ञान बढ़ेगा,
which he has no interest in following.
और जिसकी उसे कोई दिलचस्पी नहीं होगी उसका अनुसरण करने की, वो जो सीख रहा है उसकी।
We have multitudes of Christians today who sit in churches listening to all that Jesus commanded,
आज हमारे पास एक बड़ी भीड़ है मसीहों की जो कलीसिया में बैठते हैं और वो सब सुनते हैं जिसकी आज्ञा यीशु ने दी,
who have no interest in following it, no interest in doing it.
जिन्हें कोई दिलचस्पी नहीं है उस पर चलने की, जिन्हें कोई दिलचस्पी नहीं है वो बातें करने की,
Their leaders don't do it, and they don't do it.
उनके अगुए भी नहीं करते और वे भी नहीं करते।
That's not what Jesus is speaking of here.
और इसकी बात यीशु यहाँ नहीं कर रहा।
The church can become strong, a church that the gates of hell will never prevail against, never overcome.
कलीसिया बहुत बलवंत हो सकती है, बहुत जयवंत हो सकती है, जिस पर अधलोक के फाटक उस पर प्रबल ना होंगे, उस पर जयवंत ना होंगे।
If we first make disciples,
अगर हम सबसे पहले शिष्य बनाए तो
And then teach them to do, not teach the world, but teach these disciples
और फिर हम अगर उन्हें सिखाएँ, संसार को नहीं बल्कि इन शिष्यों को अगर हम सिखाएँ तो
who have forsaken all to follow Christ.
जिन्होंने सब कुछ त्याग दिया है यीशु का, यीशु के पीछे चलने के लिए,
Teach them to do every single thing that Jesus commanded.
और फिर हम उन्हें हर वो बात सिखाएँ जिसकी आज्ञा यीशु ने दी।
I believe God wants little groups of people like this,
मैं विश्वास करता हूँ कि परमेश्वर ऐसे लोगों के छोटे-छोटे झुंड चाहता है, नए नियम की कलीसियाएँ
New Testament churches, all across the world, everywhere.
पूरे संसार में हर जगह।
The mark of this New Testament church should be
और इस नए नियम का एक चिन्ह यह होना चाहिए
that they do everything that Jesus commanded.
कि वो हर एक बात करते हैं जो जिसकी आज्ञा यीशु ने दी।
For example, that they seek to love one another
उदाहरण के तौर पर वे एक दूसरे से प्रेम करने की को खोजते हैं, कोशिश करते हैं, बिल्कुल वैसे जैसे मसीह ने उनसे प्रेम किया,
as Christ loved them, so that all people will know that they are Christ's disciples.
ताकि सब लोग यह जान पाए कि वे मसीह के शिष्य हैं।
This is God's will.
ये परमेश्वर की इच्छा है।
And this is why we've been looking at the things that Jesus taught beginning in Matthew chapter 4,
इसी वजह से हम उन बातों पर अध्ययन कर रहे थे जिन बातों को यीशु ने सिखाया, और हमने आरंभ किया मत्ती रचित सुसमाचार उसके चौथे अध्याय से।
where we've been concentrating, concentrating our studies the last few sessions.
और पिछले कुछ सत्रों में हम मत्ती रचित सुसमाचार इसके चौथे अध्याय पर अध्ययन कर रहे थे।
We look now at Matthew chapter 4 and verse 19. We looked
अब हम देखेंगे मत्ती रचित सुसमाचार चौथा अध्याय उसका उन्नीस वचन।
at it partially in our last study where Jesus turned to P. Simon, Peter, and Andrew
हमने थोड़ा बहुत पिछले सत्र में इसके विषय में देखा था जहाँ यीशु मसीह शमौन पतरस और उसके भाई आंद्रियास की ओर देखता है,
and told them, Follow me,
और यीशु ने उनसे कहा कि मेरे पीछे चले आओ
and I will make you fishers of men.
तो मैं तुमको मनुष्यों के पकड़ने वाले बनाऊँगा।
We looked at what that command, follow me, implies
हमने देखा कि मेरे पीछे आओ या मेरा अनुसरण करो, इस आज्ञा का क्या मतलब होता है।
in our last study.
हमारे पिछले सत्र में हम वो देख रहे थे।
We want to look at the rest of that verse now,
आज हम उसी वचन का जो शेष भाग है, उस बचा हुआ हिस्सा है, उसे देखना चाहते हैं।
what Jesus taught.
यीशु ने क्या सिखाया,
Let's read slowly. I
आइए हम बड़े धीरे से इसे पढ़े।
feel that many Christians don't read the Bible slowly.
मैं समझता हूँ, मैं सोचता हूँ कि कई मसीही लोग जो है वो बाइबल को धीरे नहीं पढ़ते, धीमे तौर पर नहीं पढ़ते,
They don't meditate on it. They don't think about the word.
वे उस पर मनन नहीं करते, वे उस वचन, वचनों के बारे में सोचते नहीं,
And therefore they miss what God has for them.
और इसीलिए वे चूक जाते हैं उन चीज़ों से जो परमेश्वर ने उनके लिए रखी है।
Much more important than your going through the Bible 50 times in a year is the Bible going through you once a year.
इससे इसके बजाय कि आप पचास बार बाइबल से होकर गुजरो या पचास बार बाइबल को पढ़ो एक साल में, उससे कई ज़्यादा महत्वपूर्ण ये है कि एक बार बाइबल आपके द्वारा जाए प्रति, हर वर्ष में।
I don't want to get into the Guinness Book of Records as to how many times I've read through the Bible
मुझे कोई Guinness book of world records में मेरा नाम दर्ज नहीं कराना ये कहते हुए कि मैंने कितने बार बाइबल को पढ़ लिया है
or how many verses in the Bible I have memorized.
या बाइबल के कितने वचन हैं जो मैंने याद कर लिए हैं।
I'm not in competition with anybody on those issues.
उन, इन मामलों में मैं किसी के साथ प्रतियोगिता नहीं कर रहा।
It's good to read through the Bible many times.
अच्छा है कि हम बाइबल को कई कई बार पढ़ते हैं।
It's good to memorize huge portions of Scripture
Bible के कई वचनों को याद करना यह भी अच्छा है।
if you can apply them in your life.
अगर आप उनको अपने जीवन में लागू कर सको तो
Claim those promises, obey those commands.
उन वायदों पर दावा कर सको, उन आज्ञाओं का पालन कर सको, नहीं तो ये सब व्यर्थ है।
Otherwise, it's worthless. It's head knowledge which can only puff you up.
ये केवल आपका दिमागी ज्ञान बढ़ाएगा और आपको फूला, आप घमंड से फूल जाओगे।
But much more important is to let the Bible go through you.
पर इससे भी कई अधिक महत्वपूर्ण ये है कि आप बाइबल को आपके द्वारा जाने दो।
One of the prayers that I have prayed myself,
एक प्रार्थना जो मैंने खुद की है
and I continue to pray, is,
और जो मैं अभी भी प्रार्थना करते रहता हूँ वो ये है,
Lord, before I leave this earth,
प्रभु मैं इस संसार को छोड़ के जाऊँ इससे पहले,
here's a good prayer for you to pray too.
और ये एक अच्छी प्रार्थना है जो आप भी कर सकते हो।
Lord, before I leave this earth,
प्रभु मैं इस संसार को छोड़, इस पृथ्वी को छोड़कर जाऊँ उससे पहले
I want to obey every single commandment
मैं हर वो आज्ञा मानना चाहता हूँ, उसका पालन करना चाहता हूँ
that you have given me
जो आज्ञा तूने मुझे दी है,
to obey,
मुझे दी है आग, उसकी आज्ञा मानने के लिए, विशेषकर नई, नए नियम में।
especially in the New Testament. There are many commands to Israel in the Old Covenant that are not for me, like
पुरानी वाचा में कई आज्ञाएँ हैं इसराइल के लिए जो मुझ पर लागू नहीं होती।
sacrificing lambs and keeping the Sabbath day,
उदाहरण के तौर पर जो भेड़ बकरियाँ थी उनका बलिदान करना या सब्त के दिन का पालन करना
etc.
और ऐसे कई आज्ञाएँ।
But every command that is meant for me
पर प्रत्येक वो आज्ञा जो मेरे लिए है Bible में,
in Scripture, I want to obey 100%
मैं सौ प्रतिशत उसे मानना चाहता हूं
before I leave this earth.
इस पृथ्वी को छोड़कर जाने से पहले।
And secondly,
और दूसरी प्रार्थना,
Lord, before I leave this earth, I want to claim every promise that you have given in the New Testament for me. There
प्रभु मैं इस पृथ्वी को छोड़कर जाऊं इसके पहले मैं प्रत्येक वायदे पर दावा करना चाहता हूं जो तूने नए नियम में मेरे लिए दिया है।
are promises to Israel,
कई वायदे थे जो इसराइल के लिए थे,
which I'm not interested in claiming.
उन पर, उन पर दावा करने में मुझे कोई दिलचस्पी नहीं है।
There are promises to Abraham, which I'm not interested in. But the promises for me,
अब्राहम के लिए कुछ वायदे थे जिसमें मुझे, मेरी कोई दिलचस्पी नहीं है, पर वो वायदे जो मेरे लिए है,
the child of God,
मैं जो परमेश्वर का एक संतान हूँ,
every single one of them, whether in the Old Testament or New Testament,
उनमें से प्रत्येक वायदा, चाहे वो पुराने नियम में हो चाहे नए नियम में हो,
I want to claim them to before I leave this earth. Isn't
मैं उन पर दावा करना चाहता हूँ इस पृथ्वी को छोड़कर जाने से पहले।
that a good prayer to pray?
क्या ये एक अच्छी प्रार्थना नहीं है जो हम कर सकते हैं?
Why should I leave this earth ignoring certain sections of Scripture,
क्यों मैं उस पृथ्वी को छोड़कर जाऊँ और मैं बाइबल के कुछ वचनों को अनदेखा कर देता हूँ या नज़रअंदाज कर देता हूँ,
ignoring certain commandments,
या कुछ आज्ञाओं की मैं उपेक्षा करता हूँ, उस पर ध्यान ही नहीं देता।
ignoring certain promises?
कोई वायदे हैं जिनको मैंने अनदेखा कर दिया है, नज़रअंदाज कर दिया है।
I want to claim all of them before
मैं उनमें से प्रत्येक पर दावा करना चाहता हूँ
I, I reach heaven, so that I can stand before my Lord not having despised a single commandment or promise of His.
स्वर्ग जाने से पहले, ताकि मैं अपने प्रभु के सामने खड़ा हो सकता हूँ बिना किसी भी उसके किसी भी वायदे या आज्ञा को तुच्छ न जानते हुए।
How do you think you will feel when you stand before the Lord and you discover
आप सोचकर देखिए, आप कैसा महसूस करोगे अगर आप प्रभु के सामने खड़े हो और आपको ये पता चल, पता लगता है
that you neglected a lot of His commandments,
कि उसकी कई आज्ञाओं को आपने बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिया, शायद छोटी-छोटी आज्ञाएँ,
maybe the small ones, and neglected to claim some of His promises,
और उसके कुछ वायदे थे जिन पर दावा करना आपने नहीं, आपने नहीं किया,
which made your life unnecessarily miserable on earth?
जिसके वजह से आपका जीवन, अ, बिना किसी ज़रूरत के वो बहुत बुरा बन गया।
I think I'd feel terrible if I stood before the Lord like that.
मैं सोचता हूँ मुझे बहुत ही बदतर महसूस होगा, बहुत ही बुरा महसूस होगा अगर मैं प्रभु के सामने इस प्रकार से खड़ा हुआ तो, और मैं ये नहीं चाहता।
I don't want to. So that's why we want to read carefully.
और इसी वजह से हम बड़े ध्यान से पढ़ना चाहते हैं।
A simple statement like this, I will make you fishers of men.
एक साधारण सा वाक्य जो यहाँ जस, जब यीशु कहता है कि मैं तुमको मनुष्यों के पकड़ने वाले बनाऊँगा या मनुष्यों के मछुआरे बनाऊँगा,
Who's gonna make you a fisher of men?
कौन आपको मनुष्य का मछुआरा बनाएगा?
Christ. No man can make you a fisher of men.
मसीह।
You can
कोई भी दूसरा मनुष्य आपको मनुष्य का पकड़ने वाला नहीं बना सकता।
go to a Bible college and spend years there.
आप चाहे बाइबल कॉलेज में जाके कई वर्ष वहाँ बिता दें, उससे आप मनुष्यों के पकड़ने वाले नहीं बनोगे।
That won't make you a fisher of men. You don't become a fisher of men by studying the Bible.
बाइबल का अध्ययन करके आप मनुष्यों के पकड़ने वाले नहीं बन सकते।
No.
नहीं,
You don't become a fisher of men by hearing a missionary challenge
मनुष्यों के पकड़ने वाले आप केवल किसी मिशनरी चैलेंज को सुनकर या कोई आपको अगर, अ, प्रचार करके आपको एक चुनौती दे रहा है मिशनरी बनने के लिए, उससे नहीं बन सकते।
and raising your hand or coming forward and kneeling down and consecrating your life for
और उस प्रचार का सुनने के बाद आप अगर अपना हाथ बढ़ाते अपना हाथ उठाते हो, फिर आगे आते हो, घुटने टेक कर अपने जीवन को समर्पित करते हो परमेश्वर की सेवकाई के लिए, इससे नहीं आप मन, मनुष्य के पकड़ने वाले बनोगे।
God's work. No, you don't. If you want to be a fisher of men, the Lord says, you follow me.
अगर आप मनुष्यों के पकड़ने वाले बनना चाहते हो, मनुष्यों के मछुआरे बनना चाहते हो, तो प्रभु कहता है मेरे पीछे चले आओ।
Not even study the Bible.
प्र, प्रभु ये भी नहीं कहता कि बाइबल का अध्ययन करो, मेरा पीछा करो।
Follow me. Those early Christians didn't have a Bible.
वे जो पहले के मसीही थे उनके पास तो बाइबल था ही नहीं,
How could they be fishers of men?
वे कैसे मनुष्यों के पकड़ने वाले बन सकते थे?
By following Jesus.
यीशु का अनुसरण करके, उसके पीछे चल के।
It's more important. Now, you, you got to understand me right here.
ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और अब कृपया मुझे आ, सही तरीके से समझिए।
I believe in studying the scriptures. We started with that. Man
Bible का अध्ययन करने में मैं पूरा विश्वास रखता हूँ। हमने शुरुआत भी उसी से की थी।
shall live by every word that proceeds from the mouth of God.
मत्ती चार चार में जहाँ यीशु कहता है कि मनुष्य केवल रोटी ही से नहीं बल्कि प्रत्येक वचन से जीवित रहेगा जो परमेश्वर के मुख से निकलता है।
But you don't become an idolater, idol worshiper of the Bible.
पर आप बाइबल के मूर्ति पूजक नहीं बनकर रहते।
Don't become a bibliolater.
एक बाइबल को मूर्ति समझ के उसकी उसकी पूजा नहीं करने लगते, उस मूर्ति पूजा में आप नहीं फंसते।
The Bible is meant to help us to follow Jesus better.
Bible इसलिए दिया गया है ताकि वो हमारा हमारी सहायता करे कि हम यीशु का बेहतर अनुसरण कर पाए।
The Holy Spirit uses the Word to show us the glory of Jesus Christ.
पवित्र आत्मा बाइबल का इस्तेमाल करता है हमें यीशु मसीह की महिमा दिखाने के लिए।
Follow me is the way to become a fisher of men.
और मेरे पीछे चले आओ या मेरा अनुसरण करो, ये जरिया है, ये मार्ग है मनुष्यों का पकड़ने वाला बनने के लिए।
And who's going to make you a fisher of men?
और कौन आपको मनुष्यों का मछुआरा बनाएगा?
Not some missionary Bible training institute.
कोई मिशनरी बाइबल प्रशिक्षण देने वाली संस्था नहीं, बल्कि यीशु मसीह खुद।
Jesus Christ Himself. God may use men,
परमेश्वर शायद मनुष्यों का इस्तेमाल कर सकता है,
but ultimately it's Christ who wants to have a personal relationship with you, and He alone can make you a fisher of men.
पर आखिरकार परमेश्वर और यीशु मसीह चाहता है कि आपका उसके साथ एक व्यक्तिगत संबंध हो, और वो ही है जो आपको मनुष्यों का पकड़ने वाला बना सकता है।
Now, what does it mean to be a fisher of men?
अब मनुष्यों का पकड़ने वाला होना इसका क्या मतलब है?
Pick up, just like fishers go, fishermen go into the seas
बिल्कुल जैसे मछुआरे समुंदर में जाते हैं या नदियों में जाते हैं, नदियों में जाकर अपना जाल फेंकते हैं
or into the rivers, let down their nets to pick up fish and bring them to the shore,
और मछलियों को वहाँ से उठाते हैं और उन्हें किनारे पर ले आते हैं।
to bring them from one surrounding into another.
एक प्रकार के उनके वातावरण से, उनके परिस्थिति से उन्हें एक अलग जगह ले आते हैं।
A fish is not uh, naturally comfortable in on earth.
जो मछली होती है वो स्वाभाविक तौर पर कभी भी ज़मीन पर या पृथ्वी पर वो आरामदायक नहीं महसूस करती।
It's comfortable in the sea.
वो सबसे ज़्यादा आरामदायक केवल समुद्र में महसूस करती है।
And a fisherman is picking up that fish from there and bringing it to earth, to a completely different environment
और वो जो मछुआरा होता है, मछली पकड़ने वाला होता है, वो उस मछली को वहाँ से अर्थात समुंदर से उठाकर एक बिल्कुल अलग जगह में, एक ऐसे आस पड़ोस में जहाँ वो बिल्कुल भी आरामदायक नहीं है, मतलब पृथ्वी पर या किनारे पर ले आता है।
from what it was in.
वो जिस पहले जिस जगह थी उससे बिल्कुल अलग जगह में।
It's very important to understand. It's not like
ये बहुत महत्वपूर्ण है समझना।
capturing a lion or an elephant and putting it in a cage,
ये ऐसा नहीं है कि हम किसी सिंह को या किसी हाथी को उसको, अ, अ, उस जंगली हाथी को पकड़कर हम किसी पिंजरे में बंद करते, इस बा-, इस बारे में यहाँ बात नहीं हो रही,
because that's still, a lion is used to the jungles and to live on the earth, not in the sea.
क्योंकि जो सिंह होता है वो रहता ज़मीन पर ही है, वो समुंदर में नहीं रहता।
But when you catch a fish,
पर जब आप किसी मछली को पकड़ते हो,
it's being taken out and put into a completely different environment. I mean,
फिर उस मछली को निकालकर बिल्कुल ही अलग से आस पड़ोस में, बिल्कुल ही अलग वातावरण में रखा जा रहा है,
land and water are like opposites.
क्योंकि ज़मीन और पानी ये तो बिल्कुल विपरीत है एक दूसरे के।
So to be a fisher of men, a real fisher of men in its full meaning,
और अगर आप मनुष्यों के मछली पकड़ने वाले उसका सही अर्थ, उसके पूरे अर्थ को समझो तो
would be to go to people who are in the water of this world
फिर उसका अर्थ ये होता है कि आप उन लोगों के पास जाओ जो इस संसार के पानी में है
and pick them up from there
और उन्हें वहाँ से उठाकर
and bring them into a completely different environment,
और उनको बिल्कुल अलग से एक वातावरण में आप ले आते हो
which is the kingdom of heaven.
जो है स्वर्ग का राज्य।
Now, if you haven't brought a person out of the kingdom of this earth into the kingdom of heaven, you haven't really brought that fish out. You've got to sort of
अगर आपने एक व्यक्ति को इस पृथ्वी के राज्य से, इस संसार के राज्य से अलग करके स्वर्ग के राज्य में उसे नहीं ले आए हो, तो आपने वास्तविकता में मानो उस मछली को नहीं पकड़ा है।
kept that fish in your net perhaps, but it's still in the water.
अ, फिर आप कह सकते हो शायद वो मछली आपके जाल में तो है, पर वो जाल अब भी पानी में ही है।
You haven't really brought it out. You haven't been a fisher of men.
आपने उस मछली को बाहर नहीं निकाला, आप मछली पकड़ने वाले नहीं बने हो।
Which fisherman just catches the fish in the nets and leaves them in the net,
कौन सा मछुआरा है जो जाल बिछाकर मछलियों को जाल में फंसाकर बस वो जाल पानी में ही छोड़ देता है, पानी में ही उन्हें रहने देता है,
still in the water? The fish are very comfortable in that water.
क्योंकि उस पानी में तो मछलियाँ बड़ी आरामदायक रहती है, वो खुश है वहाँ।
But you bring them out to the earth and you see how fish behave when they are On land, they are flapping around and saying, Hey, I'm not very comfortable here.
पर आप देखिए, अगर उस मछली को वहाँ से उठाकर आप ज़मीन पर लेके आओ तो ज़मीन पर कैसे वो मछलियाँ बर्ताव करती है? वे वहाँ तड़पती है क्योंकि उन्हें ज़मीन पर रहने की आदत नहीं है, वे आरामदायक नहीं महसूस करती।
When a person is transported from the things of earth to heaven,
जब एक व्यक्ति इस पृथ्वी के चीज़ों से परिवर्तित होकर स्वर्ग की चीज़ों के बारे में सोचता है
it's a different environment altogether.
या स्वर्ग के राज्य में प्रवेश करता है तो उसका वातावरण या उसका पर्यावरण मानो पूर्ण तौर पर बदल चुका है।
Just like it is for a fish when he comes from water to the land.
बिल्कुल वैसे जैसे एक मछली जब पानी से ज़मीन पर आ जाती है,
When we are transported from the kingdom of earth to the kingdom of heaven,
जब हम इस स्वर्ग के राज्य से पृथ्वी के राज्य में परिवर्तित हो जाते हैं, बदल जाते हैं,
until we realize that this is our natural environment.
जब तक कि हम ये नहीं समझते कि अब ये हमारा स्वाभाविक सा पर्यावरण है
The Holy Spirit makes us comfortable in the kingdom of heaven.
और पवित्र आत्मा है जो हमें स्वर्ग के राज्य में आरामदायक बनाएगा, जहाँ हमें वो स्वर्ग का राज्य भी अपने घर सा लगेगा।
So don't feel that you have completed your job and you're a fisher of men just because you made a, a hundred people say, Lord Jesus, come into my heart.
और इसलिए कभी भी ये मत सोचना, ये गलतफहमी मत रखना कि आपने मनुष्यों का मछुआरा होने का काम पूरा कर दिया, ज़िम्मेदारी पूरी कर दी। अगर सौ लोगों ने ये प्रार्थना कर दी कि प्रभु, हे प्रभु यीशु मेरे हृदय में आ जा।
Unfortunately, that's what's happened.
दुर्भाग्यपूर्ण आज यही हुआ, हो रहा है।
They haven't meditated on what it means to be a fisher of men.
उन्होंने इस पर मनन ही नहीं किया कि मनुष्यों का मनुष्यों का पकड़ने वाला क्या होता है, उस पर मनन ही नहीं किया है।
And that's because other human beings and teachers have made them fishers of men, not Christ.
और इसका कारण यह है कि दूसरे मनुष्यों ने या दूसरे बाइबल के शिक्षकों ने उन्हें मनुष्यों का पकड़ने वाला बनाया है और मसीह ने नहीं।
If Christ were to make you a fisher of men, it would be on the same principle that he preached few verses earlier, just two
अगर मसीह आपको मनुष्य का पकड़ने वाला बनाता तो वो उसी सिद्धांत पर होता जो मसीह ने इसी के पहले वचनों में कहा।
verses earlier.
दो वचन पहले,
Repent, for the kingdom of heaven is at hand. I will
जहाँ यीशु ने कहा, मन फिराओ क्योंकि स्वर्ग का राज्य निकट आया है।
teach these fish to turn around
मुझे इन मछलियों को सिखाना है पीछे मुड़ना
and seek for the kingdom of heaven
और स्वर्ग के राज्य का खोजी बनना
to a, com- to a completely different environment
एक बिल्कुल ही अलग सा वातावरण,
than they were, than they were in.
वो जिसमें थे उससे बिल्कुल अलग।
That's what a fisherman is doing. He's taking a fish and taking them from the sea to the land.
एक मछुआरा यही कर रहा है, वो एक मछली लेता है और समुंदर से लेकर उसे भूमि पर लाता है, ज़मीन पर लाता है।
And I must take people out of the kingdom of the earth into the kingdom of heaven,
और मुझे भी लोगों को पृथ्वी के राज्य से निकालकर स्वर्ग के राज्य में ले जाना है या शैतान के राज्य से निकालकर परमेश्वर के राज्य में।
out of the kingdom of the devil into the kingdom of God. And it's only Jesus who can make us fishers of men.
और केवल यीशु ही है जो हमें मनुष्यों का पकड़ने वाला बना सकता है, कोई और व्यक्ति ये नहीं कर सकता।
Nobody else can do it.
And it's not just the evangelist who's a fisher of men.
और केवल सुसमाचार प्रचार करने वाला इवेंजलिस्ट ही मनुष्यों का पकड़ने वाला है, ऐसा नहीं।
No.
नहीं,
Evangelist is doing part of that job.
मनुष्यों का पकड़ने वाला जो इवेंजलिस्ट जो होता है, सुसमाचार प्रचार करने वाला, वो उस काम का एक हिस्सा कर रहा है केवल।
The prophet, the apostle, the teacher,
भविष्यद्वक्ता, प्रेरित जो शिक्षक है,
the shepherd, the pastor
जो जो चरवाहा है, जो पास्टर है, पासवान है,
has also got to complete that job of making these people really comfortable in this kingdom of heaven.
उन्हें भी उस काम को पूरा करना है जिससे ये लोग स्वर्ग के राज्य में आरामदायक महसूस करें।
So, what a job it is. It's a complete task
और क्या ही बड़ा काम है ये ये एक पूरा पूरा काम है।
to take a person out from the sea to the land, out from the kingdom of earth to the kingdom of heaven.
एक व्यक्ति को इस समुद्र से लेकर ज़मीन पर लाना या पृथ्वी के राज्य से निकालकर स्वर्ग के राज्य में लाना।
So, the way to do it is to follow Christ.
और इसे करने का तरीका ये है, मार्ग ये है कि हम मसीह का पीछा करें, मसीह के पीछे चले।
If I follow Jesus,
अगर मैं यीशु का अनुसरण करता हूं तो
I will do that just like the way he did it.
मैं उसे वैसे ही करूंगा जैसे यीशु ने किया।
Let's take an example.
आइए हम एक उदाहरण लेकर देखें।
He took 11 people. Well,
उसने 11 लोगों को लिया।
he called 12, uh, 12 people to be his apostles,
उसने बुलाया तो 12 लोगों को था अपना शिष्य, अपने प्रेरित होने के लिए,
but he succeeded with only 11 of them
पर वो केवल उनमें से 11 लोगों के साथ ही सफल हुआ,
to transfer them to the values of heaven's kingdom.
ताकि वो उनके मूल्यों को बदलकर स्वर्ग के राज्य के मूल्य उन्हें उन, उनके बना दे।
One of them dropped out, which teaches us that despite our best efforts, some will still drop out
उनमें से एक जो है वो पीछे फिसल गया, उनमें से निकल गया, और जो हमें सिखाता है कि हमारे सबसे अच्छे परिश्रम करने के बाद संभव है कि कुछ लोग उसके बावजूद वहाँ से निकल जाते हैं।
when we seek to lead people into God's kingdom. We're
जब हम ये कोशिश कर रहे हैं कि हम लोगों को स्वर्ग के राज्य में या परमेश्वर के राज्य में ले आए, हम उससे निराश नहीं होते,
not discouraged by that, uh, because that happened even in Jesus' church.
क्योंकि ये यीशु के कलीसिया में भी हुआ।
Even if somebody steals money in your church, don't get discouraged. In Jesus' church, somebody stole money.
अगर आपके कलीसिया में कोई पैसे चुराता है तो कृपया निराश न हो, क्योंकि यीशु की कलीसिया में भी किसी ने पैसे चुराए, यहूदा इस्करियोती।
Judas Iscariot. So, we're not talking about perfect 100% success
और हम बिल्कुल सिद्ध सौ प्रतिशत सफलता की बात नहीं कर रहे।
with all those we work with.
जिनके साथ भी हम काम करते हैं हम हमेशा सफल होंगे, हम ऐसी बात नहीं कर रहे।
Jesus did not have perfect success with all those he worked with.
यीशु के पास कोई भी सिद्ध सफलता नहीं मिली उसे सब लोगों के साथ जिनके साथ उसने काम किया।
He always said, He who has ears to hear, let him hear.
यीशु हमेशा कहता था जिसके कान है वो सुने।
He doesn't force people to enter his kingdom. He did not force Judas Iscariot,
वो लोगों पर ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करता उसके राज्य में प्रवेश करने का। उसने यहूदा इस्करियोती पर भी ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं की और वो किसी और व्यक्ति पर ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करेगा।
and he will not force anybody. So don't get discouraged if you find some people drop out.
और इसलिए कृपया निराश ना हो अगर आप देखते हो कि कुछ लोग पीछे फिसल गए हैं, वो निकल, वो दूर चले गए, कोई फर्क नहीं पड़ता।
It doesn't matter. Paul once said that all those in Asia forsook him, 2 Timothy 1.
पौलुस ने एक बार दूसरे तीमुथियुस उसके पहले अध्याय में कहा कि एशिया में जितने लोग हैं उन सबने मुझे त्याग दिया है।
He once looked at his co-workers and said in Philippians 2, verse 19 onwards, I don't have anybody like Timothy, all seek their own.
एक बार पौलुस अपने सारे सहकर्मियों को देखकर ये कहता है, ये फिलिपियों की पत्री दूसरा अध्याय उन्नीस वचन के आगे लिखा है, वो कहता है कि मेरे पास ऐसे स्वभाव का कोई और नहीं है क्योंकि वे सब अपने स्वार्थ के खोज में रहते हैं।
But he was not discouraged.
पर इन सब बातों से पौलुस निराश नहीं हुआ।
He knew that the way to life was narrow
वो जानता था कि जीवन का मार्ग सकरा है
and few would find it.
और बहुत कम है जो उसे पाते हैं।
Jesus knew that. He taught that in Matthew chapter 7.
यीशु भी ये जाता, जानता था और यीशु ने यही बात मत्ती उसके सातवें अध्याय, मत्ती सातवें अध्याय में सिखाई।
And the apostles knew it, and I know it.
और प्रेरित भी ये जानते थे और मैं भी ये जानता हूँ।
But we work with everybody, but recognize all the time that only few will really make it.
और इसलिए हम सबके साथ काम तो करते हैं, पर इस एहसास को रखकर कि हम जानते हैं कि उनमें से कुछ ही लोग हैं जो अंत तक बने रहेंगे।
Only few will find the way to life because most people are just not interested.
केवल कुछ ही लोग हैं जो जीवन का मार्ग पाएँगे, क्योंकि अधिकतर लोग उस लोगों की उसमें दिलचस्पी है ही नहीं।
They want the things of heaven and the things of earth.
वे स्वर्ग की चीजें भी चाहते हैं और पृथ्वी की चीजें भी चाहते हैं,
And they don't, they end up like Judas Iscariot
और फिर वे यहूदा इस्करियोती जैसे बन जाते हैं
or like those people who turned away from Paul.
या उन लोगों के जैसे जो पौलुस से पीछे मुड़ गए।
But if we are faithful with our job, there will always be a remnant
पर अगर हम अपने काम में विश्वास योग्य रहे तो हमेशा एक छोटा सा बचे हुए लोगों का अंश होगा
that really becomes a part of the kingdom of heaven on earth
जो वाकई परमेश्वर के राज्य का, स्वर्ग के राज्य का हिस्सा बन जाता है इस पृथ्वी पर
and becomes a very powerful church as a witness for Christ
और बहुत ही सामर्थ्य कलीसिया बन जाते हैं, मसीह के लिए एक गवाह बन, गवाही बनते हैं इस पृथ्वी पर।
on this earth. They may not be large in number. In fact, they will not be large in number
और ये नहीं कि वो संख्या में बहुत बड़े होंगे, वास्तविकता में वे संख्या में बड़े नहीं होंगे,
because the way to life is narrow
क्योंकि जीवन का जो मार्ग है वो सकरा है
and very few find it.
और बहुत कम है जिन्हें वो मिलता है।
So the Lord is the one who makes us fishers of men. It's very important to understand that.
और इसलिए प्रभु ही है जो हमें मनुष्यों का मच-, मनुष्यों का पकड़ने वाला बना सकता है। ये बहुत महत्वपूर्ण है कि हम इस बात को समझें।
I, I, I think of the picture of Jeremiah
मैं इस चित्र के बारे में सोचता हूँ, यिर्मयाह,
18, where the Lord told Jeremiah to go to the potter's house.
यिर्मयाह अठारह, जहाँ प्रभु ने यिर्मयाह से कहा कि वो, अ, अ, उस बर्तन बनाने वाले के घर में जाए।
उस कुम्हार के घर में जाए।
And there he saw the potter taking clay,
और वहाँ यिर्मयाह ने देखा कि वो जो कुम्हार था वो उस मिट्टी को उठाता है।
just mud, and making a beautiful vessel out of it.
वो कुम्हार जो है मिट्टी को उठा रहा है, केवल मिट्टी है और उसमें से एक बहुत अद्भुत बर्तन बना रहा है।
It's amazing how experienced potters can make beautiful vessels
ये बहुत अद्भुत है कैसे बहुत ही ज़्यादा अनुभव रखने वाले जो कुम्हार है वो बहुत ही अद्भुत बर्तन बना सकते हैं,
out of just ordinary mud.
बिल्कुल साधारण से मिट्टी से।
And we are also mud.
और हम भी तो मिट्टी है।
And the Lord takes us and by the power of His Holy Spirit transforms us into a servant of God,
और प्रभु हमें लेता है और पवित्र आत्मा के सामर्थ्य से हमें बदल कर परमेश्वर का सेवक बना देता है,
a fisher of men.
मनुष्यों का पकड़ने वाला।
Now, most people in the world are fishing for money.
अब अधिकतर लोग इस संसार के वे पैसे के लिए, पैसे के पीछे दौड़ने वाले या पैसे के मछुआरे हैं।
They're looking around for opportunity, just like fishermen go around looking, searching all over the waters. Where can I catch fish? Not
वे अपने आसपास केवल पैसे कमाने के जरिए ढूंढते हैं, जैसे मछुआरे हर जगह ये खोजते हैं कि मैं कहाँ जाकर मछलियाँ पकड़ सकता हूँ,
here, not here, not here. Oh, here, there's plenty of fish.
यहाँ नहीं, यहाँ नहीं, यहाँ नहीं, अच्छा पर यहाँ, यहाँ बहुत सारी मछलियाँ हैं।
And that's the way most people live on the earth. Where
और कई लोग इस पृथ्वी पर बिल्कुल ऐसे ही जीते हैं।
can I make more money? Where can I make more money?
ज़्यादा पैसा मैं कहाँ कमाऊँ और कम, और पैसा मुझे कहाँ मिलेगा,
Here, perhaps, over there, over there, over there.
शायद यहाँ, शायद वहाँ, शायद वहाँ, शायद वहाँ।
Now, when a person begins to seek God's kingdom first,
अब जब एक व्यक्ति पहले परमेश्वर के राज्य की खोज करने लगता है,
his mindset changes.
उसका जो मनोभाव है, उसका जो दृष्टिकोण है वो बदल जाता है।
He thinks of where can I make more people into members of God's kingdom,
वो ये सोचने लगता है कि कहाँ मैं ज़्यादा लोगों को परमेश्वर के राज्य के लो, अ, अ, राज्य में ला सकता हूँ,
more Christ-like.
मैं उन्हें ज़्यादा मसीह जैसे बना सकता हूँ।
Where can I bring the unconverted person to Christ?
जिस व्यक्ति का नया जन्म नहीं हुआ, कहाँ जाकर मैं उसे मसीह के पास ला सकता हूँ?
Where can I bring that person who's converted but not yet a disciple into discipleship?
उस व्यक्ति को जिसका नया जन्म तो हुआ है पर अब तक वो, अ, अ, शिष्य नहीं बनाया, बना है, कहाँ जाकर मैं उसे शिष्य बना सकता हूँ?
Where can I make that disciple who's just sitting there lazily to obey every single thing that Jesus commanded so that he's transported completely into the kingdom of heaven?
और कहाँ जाकर मैं उस शिष्य को जो ऐसे ही आलसी तौर पर बैठा है, मैं उस शिष्य को वो जाकर सिखाऊं कि वो सब बातों की आज्ञा माने जो यीशु ने सिखाई, ताकि वो वाकई स्वर्ग के राज्य में प्रवेश कर जाए।
And he's following in Jesus' footsteps.
और वो यीशु मसीह के पद चिन्हों पर चलने लगे।
And then I can reproduce myself in another generation
और फिर मैं अपने आप का एक दूसरे पीढ़ी में म, अ, अ, मैं इस काम को शुरू कर सकता हूँ,
where he begins to follow Jesus.
जहाँ वो भी यीशु मसीह का अनुसरण करना आरंभ करता है।
First, I begin to follow him,
सबसे पहले मैं मसीह का पीछा कर रहा हूँ
and then as I fish for these men and transform them into people who follow Jesus,
और फिर जब मैं मछली मनुष्यों को पकड़ रहा हूँ और उनको परिवर्तित कर रहा हूँ कि वे भी यीशु मसीह का अनुसरण करें,
I produced another generation. I believe that's what we should do with our own children.
मैंने फिर एक और पीढ़ी उत्पन्न की है। मेरा विश्वास है कि हमारे बच्चों के साथ हमें यही करना है।
Every true disciple of Jesus should desire that every one of his sons and daughters also become followers of Jesus
यीशु मसीह का हर एक सच्चा शिष्य, उसकी चाहत यही होनी चाहिए कि उसके प्रत्येक, अ, उसका प्रत्येक बेटा और बेटी वो भी यीशु मसीह के शिष्य बन जाए,
so that Jesus can make them. I can't make them fishers of men,
ताकि यीशु उन्हें भी मनुष्यों का पकड़ने वाला बनाए। मैं उन्हें मनुष्यों का पकड़ने वाला नहीं बना सकता, पर यीशु उन्हें मनुष्यों का पकड़ने वाला बना सकता है।
but Jesus can make them fishers of men. There are many preachers who promote their own children
कई प्रचारक हैं जो अपने बच्चों को बढ़ावा देते हैं,
to follow in their footsteps. I'm not talking about that type of nonsense.
ये- वो उन्हें बढ़ावा देते हैं कि वो उनके पद चिन्हों पर चले। मैं ऐसे प्रकार के बकवास की बात नहीं कर रहा।
Only Jesus can make anybody a fisher of men.
केवल यीशु ही है जो किसी को मनुष्यों का पकड़ने वाला बना सकता है।
It's Jesus who can make me a fisher of men. I can never make my children fishers of men.
वो यीशु है जो मेरे बच्चों को मनुष्यों का पकड़ने वाला बना सकता है। मैं अपने बच्चों को मनुष्यों का पकड़ने वाला नहीं बना सकता,
But Jesus has to make them. I can encourage them to follow Jesus.
पर यीशु उन्हें मनुष्यों का पकड़ने वाला बनाएगा। मैं उन्हें प्रोत्साहित कर सकता हूं कि वे यीशु मसीह का अनुसरण करें,
And Jesus has to make them fishers of men.
और यीशु है जो उन्हें मनुष्यों का पकड़ने वाला बनाएगा।
Jesus has to make them his servants.
यीशु ही उन्हें, अ, अपना सेवक बनाएगा।
I cannot do that, no matter how much I try.
मैं वो नहीं कर सकता, चाहे मैं कितनी भी कोशिश क्यों ना कर लूं।
It's very important to recognize this difference.
ये बहुत महत्वपूर्ण है कि हम इस अंतर को समझ पाए,
But we must seek to train our children and those, the younger generation they, we minister to,
पर हमें ये कोशिश करना है कि हम अपने बच्चों को और एक नई जवान पीढ़ी उन्हें ये प्रशिक्षण दे
to follow in Jesus' footsteps
कि वे यीशु के पद चिन्हों पर चले,
and to say, Lord, please make them fishers of men as well.
और हम प्रार्थना करें कि हे प्रभु, केवल उन्हें भी मनुष्यों का पकड़, अ, उन्हें भी मनुष्यों का पकड़ने वाला बना।
Make them people who will draw others out of this world and bring them into your everlasting kingdom.
प्रभु, तू उन्हें ऐसे लोग बना जो दूसरे मनुष्यों को इस संसार के राज्य से खींचकर तेरे अनंत राज्य में ले आए।
So, in this process, there's something that we have to learn.
इस प्रक्रिया में कुछ बातें हैं जो हमें सीखनी है,
And that is from the examples that Jesus himself, that are given in the Gospels, how Jesus himself taught through action
और ये उन उदाहरणों के द्वारा है जो सुसमा-, सुसमाचारों में लिखा है, जहाँ यीशु मसीह ने कुछ चीजें करके दिखाई, करके सिखाई,
how those fishermen could fish.
उन मछुआरों को सिखाया कैसे वे मछलियाँ पकड़ सकते हैं।
He taught them once at the beginning of his ministry and once at the end of his ministry.
उसने पहले बार उन मछुआरों को अपने सेवकाई के आरंभ में सिखाया और बाद में अपने सेवकाई के अंत में भी सिखाया।
It's very interesting to see that.
बहुत दिलचस्प है ये देखना।
We read of Jesus cleansing the temple twice.
हम पढ़ते हैं कि यीशु मसीह ने मंदिर को भी दो बार स्वच्छ किया था, साफ किया था।
Once at the beginning of his ministry in John chapter 2,
एक बार अपने सेवकाई की शुरुआत में यूहन्ना रचित सुसमाचार उसका दूसरा अध्याय,
and once at the end of his ministry as well.
और एक बार उसके सेवकाई के अंत में भी उसने किया।
In the same way, we find him teaching the disciples this truth by illustration,
बिल्कुल वैसे ही हम देखते हैं कि उसने अपने शिष्यों को यह सत्य कुछ करके दिखाया,
once at the beginning of his ministry in Luke chapter 5,
पहले अपने सेवकाई की शुरुआत में लूका उसके पांचवें अध्याय में,
and then at the end of his ministry in John chapter 21.
और फिर अपने, अ, सेवकाई के अंत में यूहन्ना उसके इक्कीस अध्याय में।
So let's look at them.
आइए हम उन दो घटनाओं को देखें।
In Luke chapter 5, how he taught them to catch earthly fish
लूका रचित सुसमाचार पांचवा अध्याय, कैसे यीशु ने अपने शिष्यों को पृथ्वी की मछलियाँ पकड़ना सिखाई,
as a principle by which we could learn how to how he makes us fishers of men.
और एक सिद्धांत के तौर पर वो हम सीख सकते हैं कि कैसे यीशु मसीह हमें मनुष्यों का पकड़ने वाला बनाना चाहता है।
In Luke chapter 5,
लूका रचित सुसमाचार पांचवा अध्याय,
we read that Jesus was standing by the seaside in the lake of Gennesaret.
और हम पढ़ते हैं कि यीशु मसीह गनेसरत के झील के किनारे पर खड़ा था।
Luke chapter 5, verse 1.
लूका पांच उसका पहला वचन,
And he got into one of the boats, verse 3.
और तीसरे वचन में वो उसमें से किसी एक नाव में चढ़ा,
And he was, which was Simon's.
वो शमौन की नाव थी।
And he asked him to push a little way out from the land.
और यीशु ने कहा कि इस नाव को किनारे से थोड़ा हटा ले चल।
This time he was in the boat.
अब वो नाव के अंदर था।
And now he sat down in the boat and began teaching.
इस बार यीशु मसीह नाव के अंदर था और अब वो नाव में बैठकर उपदेश देने लगा।
And when he had finished his teaching
और जब वो अपना उपदेश पूरा कर चुका, प्रचार पूरा कर चुका, उसने उस बड़े भीड़ को सिखा लिया था।
of the multitudes, he said to Simon,
उसके बाद वो शमौन से कहता है,
Hey, let's get some fish now.
वो कहता है, आओ अब हम कुछ मछलियाँ पकड़ें।
I borrowed your boat.
मैंने तुम्हारे नाव का इस्तेमाल किया था, मैं उसके लिए तुम्हें, अ, उसके पैसे चुकाना चाहूँगा।
I'd like to pay you for it. Wasn't that decent of Christ?
क्या यह बहुत अच्छा नहीं था मसीह ने ये किया?
He said, Put out into the deep water
व-, अ, यीशु ने कहा, गहरे में ले चल
and let down your nets for a catch.
और मछलियाँ पकड़ने के लिए अपने जाल डालो।
And Simon answered and said, Master, we worked hard all night and caught nothing.
और शमौन ने उसको उत्तर दिया, हे स्वामी, हमने सारी रात मेहनत की और कुछ न पकड़ा।
That's a principle we need to understand in serving the Lord.
परमेश्वर प्रभु की सेवकाई करने में ये एक सिद्धांत है जो हमें समझना ज़रूरी है।
If you work hard all your life
अगर आप कड़ी मेहनत करो अपने जीवन भर,
without the power of the Holy Spirit,
पवित्र आत्मा के सामर्थ्य के बिना,
you'll discover one day when you stand in heaven
एक दिन आप ये खोज लोगे जब आप स्वर्ग में खड़े रहोगे
that you have caught nothing,
कि आपने कुछ नहीं प्राप्त किया।
even if you yourself are in the boat and you're saved.
अगर आप खुद उस नाव में हो, आपका उद्धार हो चुका है, उसके बावजूद आप कुछ नहीं पकड़ पाओगे।
Do you want a life like that?
क्या आप ऐसा जीवन चाहते हो?
I certainly don't want it.
मैं निश्चित तौर पर यह जीवन नहीं चाहता।
That's why I want to learn to listen to Jesus
इसीलिए मैं सीखना चाहता हूँ कि मैं यीशु मसीह की सुनूं
and to listen to the Word of God, the voice of God, and the Holy Spirit.
और परमेश्वर के वचन को, परमेश्वर की आवाज़ को और पवित्र आत्मा को सुनूं।
So Jesus says to him,
और यीशु से कहता है,
Put out your nets for a catch, go into the deep water.
तू अपने जाल डाल मछलियाँ पकड़ने के लिए गहरे पानी में ले चल।
And Simon was willing to respond. He says, Even though we've caught nothing,
और शमौन प्रतिक्रिया देने के लिए तैयार था। वो कहता है, प्रभु, इसके बावजूद कि हमने कुछ न पकड़ा।
at your bidding, verse 5, I will let down the nets.
पाँचवें वचन के अंतिम भाग में वो कहता है, तो भी तेरे कहने से जाल डालूँगा।
This is the first principle.
ये पहला सिद्धांत है।
Lord, I'm not going to go by my human reason.
Prabhu, मैं अपने मानवीय तर्क शक्ति के अनुसार नहीं जाऊँगा।
I'm going to do what you say,
जो भी तू कहेगा मैं वो करूँगा।
even though my human reason says
इसके बावजूद कि मेरी मानवीय तर्क शक्ति मुझसे ये कहती है कि मैं अपना समय गंवा रहा हूँ,
it's a waste of time because you tried all night.
क्योंकि मैंने पूरे रात भर मेहनत की।
In the same areas, you went to every single spot in this lake
उसी उसी क्षेत्र में, इस झील के हर जगह मैंने जाकर जाल डालकर देखा और, और आपको कुछ नहीं हाथ लगा।
and you didn't get any lake. Imagine how many hours in the night they would have toiled seven, eight hours, they got nothing.
कल्पना करके देखिए, रात में कितनी घंटे उन्होंने मेहनत की होगी, सात आठ घंटे, उसके बावजूद उन्होंने कुछ मछली नहीं पकड़ी।
They're absolutely sure there's nothing down the ship of pro- the fish are probably deep down at the bottom, not coming up to the level of the nets.
और फिर ये मछुआरों को बिल्कुल ये विश्वास हो गया होगा कि ये मछलियाँ जो है ये बहुत ही इस झील के बड़े निचले स्थान पर है, आज तो ये जाल में नहीं फंसने वाली।
But at your bidding, I'll do it.
पर तो अभी प्रभु, क्योंकि तू कहता है, तेरे कहने से मैं जाल डालूँगा।
Lord, if you told me to do it, I'll do it.
प्रभु, अगर तूने मुझसे कहा है करने के लिए तो मैं करूँगा।
And so they went out, and when they did this,
और इसलिए वे वहाँ से निकले और जब उन्होंने ये किया,
they enclosed such a great quantity of fish that their nets began to break.
उन्होंने इतनी बहुतायत से मछलियाँ पकड़ ली कि उनके जाल फटने लगे।
And they had to signal to their partners, verse 7, in other boats to come and help them.
और सातवें वचन में उन्होंने अपने साथियों को जो दूसरे नाव में थे संकेत दिया कि आकर हमारी सहायता करे।
And they came and filled up both the boats. This
और उनके साथी आने के बाद उन्होंने दोनों नाव भर गए।
is like a picture of churches cooperating together
ये एक चित्र है जहाँ कलीसियाएँ एक दूसरे का सहयोग देती है,
who are eager to bring people into God's kingdom,
जो बहुत आतुर है कि वो लोगों को परमेश्वर के राज्य में ले आए,
completely into God's kingdom,
पूर्ण तौर पर परमेश्वर के राज्य में ले आए।
and saying, hey, come, I can't do all this myself. Come, let's cooperate and
और वो कहते हैं कि आओ, तुम भी आओ, मैं अपने आप से ये पूरा काम नहीं कर सकता, आओ हम सहयोग करें एक दूसरे का।
fill both boats. And even they began to sing. Imagine
और दोनों नाव भर गए और यहाँ तक कि दोनों नावें डूबने लगी।
getting such a catch.
सोच कर देखिए इतनी मछलियाँ पकड़ना।
And when Simon Peter saw this, he knew it was a miracle.
और जब शमौन पतरस ने यह देखा तो वो जानता था कि ये एक चमत्कार है।
He knew that was not <laughs> something accidental.
वो जानता था कि ये आ, आ, कोई अचानक नहीं हुआ, कोई दुर्घटना नहीं हुई है ये।
It was an absolute miracle
ये एक चमत्कार था
that he fell down at Jesus' feet and said, Oh Lord, I'm a sinful man.
कि वो यीशु के चरणों में गिरकर कहने लगा, हे प्रभु, मैं एक पापी मनुष्य हूँ।
Depart from me, I, you're too holy for me.
हे प्रभु, मेरे पास से चले जा, तू मेरे लिए बहुत पवित्र है।
Because amazement had seized him, verse 9,
क्योंकि नौवां वचन कहता है कि वो इतनी मछलियाँ पकड़कर वो अचंभित हो चुका था।
at the catch of fish they had taken. And then J- James and John, who were partners with Simon, were also there. And Jesus said, Don't fear, from now on you'll be catching men.
और दसवां वचन में हम पढ़ते हैं कि जब्दी के पुत्र जो याकूब और यूहन्ना वो भी वहाँ थे और फिर यीशु उनसे कहता है कि मत डर, अब से तू मनुष्यों को जीव, जीवता पकड़ा करेगा।
Here's the same principle
यहाँ फिर एक बार वही सिद्धांत है।
he was applying to catching men.
वो मनुष्यों के पकड़ने में इसी सिद्धांत को लागू कर रहा था।
Recognize that you cannot do it on your own, that all your labor will amount to zero.
इस बात को पहचान लो, इस बात को पहचान लो कि तुम अपने आप से यह नहीं कर सकते। तुम्हारा पूरा पूरा परिश्रम वो बिल्कुल शून्य की तरह होगा।
That's the first thing to recognize.
ये पहली चीज है जो हमें समझनी आवश्यक है।
And then bow your head before God and say, Lord, I don't want to do my will in my life.
और फिर परमेश्वर के सामने अपने सर को झुकाकर आप कहें कि प्रभु, मैं अपने जीवन में अपनी इच्छा नहीं करना चाहता।
I don't want to serve God according to my plan.
मैं अपनी योजना के अनुसार परमेश्वर का परमेश्वर की सेवा का नहीं करना चाहता।
I don't want to go to this part of the lake or that part of the lake according to my choice.
मैं मेरे चुनाव के अनुसार झील के इस ओर जाऊँ या उस ओर जाऊँ, ये नहीं चुनना चाहता प्रभु।
You tell me where to go and I'll go.
तू मुझे बता कहाँ जाना है और मैं जाऊँगा।
Is that the way you seek to serve the Lord?
क्या इस तरीके से आप प्रभु की सेवकाई करने की कोशिश करते हो?
Then you will accomplish God's will.
फिर आप परमेश्वर की इच्छा पूरी करोगे।
Is one of the great blessings I've discovered, particularly in the last 36 years,
एक बड़ी आशीष जो मैंने पाई है, विशेषकर पिछले 36 वर्षों में,
as I've sought to listen to where does God want me to go.
जब मैंने इस बात को सुनने की कोशिश की है कि परमेश्वर कहाँ चाहता है मैं जाऊँ।
I don't go everywhere people invite me because I see that may not be where God wants me to go.
जहाँ कहीं लोग मुझे न्योता देते हैं, आमंत्रण देते हैं, मैं वहाँ नहीं जाता, क्योंकि मैं कहता हूँ कि शायद परमेश्वर नहीं चाहता कि मैं वहाँ जाऊँ।
People can think that, oh, if I, I'm a gifted brother, so if I speak somewhere, Brother Zac, if he speaks somewhere, it'll be a blessing. Not so.
लोग सोचते हैं कि ये एक अभिषेक भाई है, इसलिए अगर भाई Zac कहीं जाकर प्रचार करे तो वो लोगों के लिए एक आशीष बनेंगे। ऐसा नहीं है।
I cannot be a blessing except where God sends me. I
मैं वहाँ आशीष नहीं बन सकता अगर परमेश्वर मुझे वहाँ नहीं भेज रहा तो।
cannot catch fish unless God tells me to go.
मैं मछलियाँ नहीं पकड़ सकता जब तक परमेश्वर मुझसे नहीं कहता कि मैं वहाँ जाऊँ।
So that's the first thing we need to understand.
और ये पहली चीज़ है जो हमें समझना ज़रूरी है।
And the second is when the Lord tells you to go, despite what all your feelings and your reasons say, go.
और दूसरी चीज़, जब प्रभु आपसे जाने को कहे तो आपका तर्क या आपकी भावनाएँ आपको कुछ भी क्यों ना कहते हो, आप जाइए।
And you'll find, as I found many, many times,
और आप पाओगे, जैसे मैंने कई कई बार ये देखा है,
God has a purpose in sending us there.
परमेश्वर के पास एक उद्देश्य है हमें वहाँ भेजने का।
The other example is in John chapter 21.
एक और उदाहरण है यूहन्ना उसके 21 अध्याय में,
At the end of Jesus' ministry is the
यीशु के सेवकाई के अंत में
one miracle that he did after the resurrection.
ये इकलौता चमत्कार है जो उसने पुनरुत्थान के बाद किया।
The last miracle that he did.
उसका अंतिम चमत्कार
The last thing mentioned in John 21, we read that
यूहन्ना 21 में जो अंतिम बात लिखी है,
this time he was not in the boat.
यहाँ हम पढ़ते हैं कि यीशु मसीह उस नाव में नहीं था, शिष्य नाव में थे।
The disciples were in the boat. They had toiled all night.
उन्होंने रात भर कड़ी मेहनत की थी।
John 21 3, and again caught nothing.
यूहन्ना 21:3 हमें बताता है कि रात भर उन्होंने कोशिश की पर वे कुछ उनके हाथ कुछ न लगा।
A repetition of the lesson they learned three years earlier
और यहाँ वही पाठ दोहराया जा रहा है जो पाठ उन्होंने तीन वर्ष पहले सीखा था
at the beginning of Jesus' ministry.
यीशु के सेवकाई के शुरुआत में।
And then Jesus stands on the shore and says, Have you guys caught any fish?
और फिर यीशु मसीह किनारे पर खड़ा होकर उनसे पूछता है कि क्या तुमने कुछ मछलियाँ पकड़ी हैं?
He says, Nothing.
वो कहते हैं नहीं।
Okay?
ठीक है।
Cast your net on the right side of the boat. And they were not able to fill, they were not able to haul it in because of the great number of fish. John 21 6.
और यूहन्ना इक्कीस छः में यीशु ने उनसे कहा, नाव की दाहिनी ओर जाल डालो तो पाओगे। और उन्हें इतनी मछलियाँ बहुतायत से मिली कि वे उसे खींच ना सके।
There again, the lesson is the same.
यहाँ फिर एक बार वही पाठ है।
We toil all night without seeking the Lord's will,
हम रात भर कड़ी मेहनत करते हैं परमेश्वर की इच्छा न जानते हुए,
you know, because we do our own will. It
क्योंकि हम अपनी इच्छा पूरी कर रहे हैं।
says in John 21, Peter said, I am going fishing.
देखिए यूहन्ना 21 में पतरस कहता है तीसरे वचन में, मैं मछली पकड़ने जा रहा हूँ।
And the other said, We will also come with you. John
और दूसरों ने दूसरे शिष्यों ने कहा, हम भी तेरे साथ चलेंगे।
21 3.
यूहन्ना इक्कीस तीन।
And they went out doing their own will and caught nothing.
और वे वहाँ से गए। वे अपनी इच्छा करने के लिए गए और उन्होंने उनके हाथ कुछ न लगा।
And a little later, not some years, some hours later,
कुछ समय बाद नहीं, कुछ घंटों बाद, कई घंटों के बाद जब यीशु मसीह भोर को आता है,
when Jesus comes in the morning, after they come to an end of themselves, very
जब वे अपने आप के अंत तक पहुँच चुके थे, अपने मेहनत के अंत तक पहुँच चुके थे।
often the Lord has to wait until we come to an end of ourselves.
कई बार प्रभु को इंतजार करना पड़ता है जब तक हम अपने परिश्रमों के बिल्कुल अंत तक ना, अपने आप के अंत तक ना पहुँच जाए।
And he asks us, Have you caught anything with all your labor and your doing your own will? No.
और फिर वो हमसे प्रश्न पूछता है कि क्या तुमने अपने कड़ी मेहनत से अपनी इच्छा पूरी करने के द्वारा कुछ, कुछ तुम्हें मिला? और उत्तर है कुछ नहीं।
Look at the quality of your converts.
देखिए आपने जो लोगों को इकट्ठा किया है उनकी गुणवत्ता क्या है?
They are defeated.
वे हारे हुए हैं, एक दूसरे से लड़ाई झगड़ा करते हैं, पैसे से प्रेम करते हैं।
They fight with each other. They love money. They don't do anything that I've commanded.
वो जो भी मैंने आज्ञा दी है, यीशु कहता है वो कुछ नहीं करते।
Is that the type of fish you're going to present to me?
क्या इस प्रकार की मछली तुम मुझे देने वाले हो?
The Apostle Paul said he wanted to present to God an offering that was acceptable to God.
प्रेरित पौलुस कहता है कि वो परमेश्वर को एक ऐसा बलिदान, एक ऐसा चढ़ावा चढ़ाना चाहता था जो उसे ग्रहण योग्य हो।
Are the type of believers you've converted in your church acceptable to God?
जो विश्वासी आपके कलीसिया में है, क्या वो इस प्रकार के लोग हैं जो परमेश्वर को ग्रहण योग्य है,
Or are they people fight and quarrel with each other?
या ऐसे लोग हैं जो एक दूसरे से लड़ाई झगड़ा करते हैं?
How are your the married couples in your church? How
आपके आपके कलीसिया के विवाहित परिवार या विवाहित दाम्पत्य कैसे है?
are the children being brought up in your church?
बच्चे कैसे, उनकी परवरिश हो रही है कलीसिया में?
These are the questions. Are they acceptable to God?
ये प्रश्न है, क्या वे परमेश्वर के लिए ग्रहण योग्य है?
Paul says in Romans 15, I want them to be acceptable to God.
पौलुस रोमियो पंद्रह में कहता है, मैं चाहता हूं कि वे परमेश्वर के लिए ग्रहण योग्य हो।
So the type of fish that we offer to God, just like, you know, when we invite some important person for a meal
और जिस प्रकार की मछली हम परमेश्वर को चढ़ाते हैं उसका आ, आ, उसकी तुलना हम कर सकते हैं अगर हम अपने घर पर किसी को खाने के लिए बुलाते हैं तो।
in our house, we present the best before Him.
हम उसे सर्वश्रेष्ठ, जो भी हमारे पास है उसका सर्वोत्तम हम उसे देते हैं।
It's very important also as we present to God, you know, Paul says in 1 Corinthians, 2 Corinthians, sorry, chapter 11,
ये बहुत महत्वपूर्ण है जब हम प्रभु को कोई भेंट चढ़ा रहे हैं, जैसे पौलुस बताता है दूसरा कुरिन्थ उसका ग्यारह उसके ग्यारहवें अध्याय में।
he says, I want to present you as a pure virgin to Christ
और पौलुस कहता है, मैं चाहता हूँ कि मसीह के लिए मैं तुम्हें एक शुद्ध कुंवारी के तौर पर चढ़ाऊं अंतिम दिन में।
in the final day. 2 Corinthians in chapter 11,
दूसरा कुरिन्थ उसका ग्यारहवां अध्याय,
he says in verse 2, I want to present you one day as a pure virgin
दूसरा वचन वो कहता है कि एक दिन एक पवित्र कुंवारी के समान मैं मसीह को सौंपना चाहता हूँ,
to your husband, Christ.
तुम्हारे पति को जो मसीह है,
And that's why I work with you.
और इसीलिए मैं तुम्हारे साथ काम करता हूँ,
I work with you. In Colossians, he says,
मैं तुम्हारे साथ इसी वजह से काम करता हूँ। और कुलुस्सियों की पत्री में पौलुस कहता है,
in Colossians chapter 1,
कुलुस्सियों की पत्री पहला अध्याय
he says, I want to present every man, verse 28, perfect in Christ.
वो 28 वचन में कहता है कि मैं चाहता हूं प्रत्येक व्यक्ति को मसीह में सिद्ध करके उपस्थित करूं।
And to this end, Colossians 1:29, I labor.
और कुलुस्सियों एक उनतीस में वो कहता है इसी के लिए मैं मन लगाकर परिश्रम भी करता हूं।
So what does it mean to catch fish?
फिर क्या मतलब है मछली पकड़ने का?
To present the best possible fish
कि सर्वश्रेष्ठ जो संभव है वैसे मछलियों को हम वो भेंट चढ़ाए
to our Lord.
हमारे प्रभु को,
Going out, laboring, working with others, not by ourselves,
जाकर कड़ी मेहनत करके परिश्रम करके, अपने आप से नहीं,
working with other members of the body of Christ, cooperating, we doing our part, they doing their part,
मसीह के शरीर के दूसरे हिस्सों के साथ सहयोग करके काम करना। हम अपना हिस्सा पूरा करेंगे, वे उनका हिस्सा पूरा करेंगे,
so that finally we can transport people from the kingdom of earth into the kingdom of heaven
ताकि आखिरकार हम लोगों को पृथ्वी के राज्य से स्वर्ग के राज्य में ले जा सकें
and present to God an offering that's acceptable to Him.
और परमेश्वर को एक ऐसी भेंट चढ़ाए जो उसके लिए ग्रहण योग्य है,
As Paul says in Romans 15,
जैसे पौलुस रोमियो पंद्रह में कहता है,
and a pure virgin
और एक पवित्र कुंवारी के समान, ताकि वे मसीह की दुल्हन बन सके।
to be the bride of Christ. Let's labor for that. And the
आइए हम इसके लिए परिश्रम करें।
way to do it is to follow Jesus Christ
और ये करने का मार्ग है यीशु मसीह का अनुसरण करना
and allow Him to make us like a potter makes a clay,
और उसे अनुमति देना, जैसे एक कुम्हार मिट्टी को बनाता है, उस मिट्टी को एक सुंदर बर्तन में बनाता है।
clay into a beautiful vessel. Let's pray.
आइए हम प्रार्थना करें।
Heavenly Father, as we bow before you once again,
स्वर्गीय पिता, जैसे हम फिर एक बार तेरे सामने सरों को झुकाते हैं,
we ask you to make us also true fishers of men
हम तुझसे मांगते हैं कि तू भी हमें सच्चे मनुष्यों के पकड़ने वाले बना,
who will fulfill your purpose on this earth.
जो इस पृथ्वी पर तेरे उद्देश्य को पूरा करेंगे।
We humbly ask in Jesus' name.
हम नम्रता से मांगते हैं यीशु के नाम से, आमीन।
Amen.